Bajwa साहब ने फरमाया है कि लोग हमारे ऊपर यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं, भारत के अंदर फौज के ऊपर क्रिटिसाइज नहीं करते। बाजवा साहब को खुदा दा ना लो।
और इंडिया में जो जनरल्स हैं वो आपकी आर्मी से दुगनी बड़ी, कई गुना बड़ी ताकतवर और ज़्यादा बड़ी प्रोफेशनल और ज़्यादा बड़ी फॉरवर्ड लुकिंग किस्म की मिलिट्री जो है उसको लीड करते हैं। लेकिन वो जनरल जितने हम्बल हैं और जिस तरीके से उनकी बैकग्राउंड है और जिस तरीके से वो आर्मी से रिटायर्ड होके तो बाहर आते हैं।
सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को गैर मुनासिब अलकाबात से पुकारा गया।
जब आप इस तरीके से अपने मुल्क की दौलत को लूटेंगे, और ये क्लियर है कि वो दौलत जहां कहीं से भी आती है वो दौलत आपके ओहदे के साथ मैच नहीं करती।
माने ये नब्बे हजार लोग, आज तक मैंने जिंदगी में, मुझे बड़ा शौक है हिस्ट्री किताबें पढ़ना, मैंने किसी हिस्ट्री की किताब में आज तक नहीं पढ़ा कि नब्बे हजार लोगों ने इकट्ठे एक जगह पे हथियार डाल दिया आज तक in the history of warfare.
और हम हमें बैसाखियां क्यों चाहिए होती हैं? जब पता होता है कि मैं दो नंबर हूं, मैं सीट पे बैठने का अहल नहीं हूं।
इस नाजुक मौके के ऊपर जब सारा पाकिस्तान लड़ रहा है, भारत के वो जो नॉर्दर्न कमांड के जनरल साहब हैं वो कह रहे हैं आज हमें अगर हुकूमत मौका दे तो हम तो जब आज़ाद कश्मीर को आज जो है वो कैप्चर कर लें।
पिछले दो दिन से लगातार पाराचनार के इलाके में अफगान फोर्सेस शेलिंग कर रही हैं पाकिस्तानी फोर्सेस पे।
तो पाकिस्तानी जवाब नहीं देते, क्या खाइफ हैं, डर गए हैं?
आप अपने बॉर्डर की तरफ देखें, आपके पड़ोस ने कहा है कि आप मिनटों की मार हैं।
जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान का हाल रजिया गुंडों में फंस गई, बस इसी मुताबिक हो गया है, क्योंकि एक तरफ जहां अफगानिस्तान के सैनिक उसे परेशान कर रहे हैं और उनके नाक में दम करके रखा है, वहीं दूसरी तरफ इंडिया के जो नॉर्दर्न कमांड के जनरल है उन्होंने ये ऐलान कर दिया अगर भारतीय सरकार उन्हें परमिशन दे या फिर उनको बोले तो वो कुछ ही दिन में पी ओ के को भारत में शामिल कर सकते हैं वैध तरीके से। दूसरी ओर पाकिस्तानी जनरल का जो रिटायरमेंट आ गया है और उसके बाद जो वहाँ पे बहस चल रही है जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तानी जनरल उनकी आय और संपत्ति बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा संपत्ति उन्होंने अर्जित कर ली है जो कि हर कोई करता है वहाँ पे। तो इसी बारे में जो मीडिया में बातें चल रही है उसको हम देखेंगे आगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।
नाजुक मौके के ऊपर जब सारा पाकिस्तान लड़ रहा है, भारत के वो जो नॉर्दर्न कमांड के जनरल साहब हैं वो कह रहे हैं आज हमें अगर हुकूमत मौका दे तो हम तो जब आज़ाद कश्मीर को आज जो है वो कैप्चर कर लें, कब्जा कर लें। तो इस सारी सिचुएशन में जहां पे सियासतदान लड़ रहे हैं, फौज माफिया मांग रही है, इंडिया धमकियां दे रहा है, how do you see the situation sir?
Cheema साहब, बाजवा साहब की स्पीच सिर्फ पचहत्तर साल लेट है। ये स्पीच उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर दी जाती तो अच्छा था कि एक नया स्टार्ट हो रहा था, मुल्क नए सिरे से बनता। अब ये आप बाजवा साहब, आपका इंस्टीट्यूशन जो है वो बजाय अब सियासी पार्टी को वो कहें अपना कथारसिस शुरू करें, आप अपने बॉर्डर की तरफ देखें। आपके पड़ोस ने कहा है कि आप मिनटों की मार हैं।
और दूसरा चीमा साहब, मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि आपने एक तो खुद ही फरमाया कि एक सियासी स्पीच थी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस एक तकरीर के अंदर उन्होंने सारा कुछ कन्फेशन कर लिया, सारा कुछ। उन्होंने अगर उनको देखा जाए कि सारी स्पीच क्या थी, उन्होंने कहा कि हम फैटफ से बचाते रहे हैं पाकिस्तान को, वो कहते हैं सऊदी अरब से रिलेशनशिप हम रखते हैं, इसका मतलब फॉरेन अफेयर भी सारा उनके हाथ में है। आप सात बिलियन पर हैं, भारत छह सौ बिलियन पर है आपका। और आपने खास कर खास बाजवा साहब ने सख्त ज्यादती की है फौज के साथ और पाकिस्तानी लोगों का मजाक उड़ाया। बाजवा साहब ने फरमाया है कि लोग हमारे ऊपर यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं, भारत के अंदर फौज के ऊपर क्रिटिसाइज नहीं करते। बाजवा साहब कोई खुदा दा ना लो, वहां पे मुल्क छह महीने में किसी को आप आप अपनी फौज से पूछे आर्मी चीफ का नाम बताएं तो वो नहीं बता सकेंगे इंडिया के आर्मी चीफ के बारे में। खान साहब पचहत्तर साल में से चालीस साल आपने पूरा मुल्क बहरिया टाउन और डिफेंस बना दिया है मलक रियाज के साथ। आप सबका मेरा बस आप सब जो रिटायर होता है जनरल मलक रियाज के पास जाता है, जो डिपार्टमेंट आप आप मुझे ये बताएं आप किस तरह अपने आप को जुदा कर सकते हैं, क्योंकि हर डिपार्टमेंट के अंदर आपका रिटायर ब्रिगेडियर जनरल बैठा होता है। इस वक्त अगर देखा जाए ना पाकिस्तान इस चीज को अफोर्ड कर सकता है, ना सियासतदानों को पता है कि हमने कहां जाना है। सरहदों के ऊपर इस वक्त आवाज आ रही है कि we are ready to take the Pakistan occupied Kashmir. पच्चीस करोड़ लोगों का ना कोई मुस्तकबिल है और आपका भी कोई मुस्तकबिल नहीं है, क्योंकि फौजें तो तैयार हो। अब आपने जो जिस कोड का दिया है आपने रेफरेंस, उनका मैं नाम भी बता देता हूँ, जो नॉर्दर्न आर्मी कमांड के अपेंद्रा उनका नाम है, अपेंद्रा देवदी उनका नाम है, उन्होंने जिन्होंने स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा we are ready, we are waiting for the signal, it is a matter of signal, we can take Pakistan occupied Kashmir within very short period time. और ये दूसरी स्टेटमेंट है, पहले उनके डिफेंस मिनिस्टर साहब पहले पिछले दो हफ्ते पहले स्टेटमेंट दे चुके थे, जे चुके। बाजवा साहब इन स्टेटमेंटों का भी जवाब दे देते उसी स्पीच के अंदर, बहुत अच्छा होता, क्योंकि हमारे जैसे लोग अब आज परेशान हैं कि what is the future of Pakistan.
क्यों नहीं जवाब देते तारड़ साहब? डिफेंस मिनिस्टर बोला है, अमित शाह बोला है, नरेंद्र मोदी कारगिल में जाके बोलते हैं, अभी उनके नॉर्दर्न जो कमांड के जो जनरल साहब बोलते हैं, क्यों पाकिस्तानी जवाब नहीं देते? क्या खाइफ हैं, डर गए हैं, या क्या समझते हैं कि मसरूफ हैं पॉलिटिकली?
Bajwa Cheema साहब चीमा चीमा साहब डिफेंस और बहरिया के प्लाटों से ऊपर सोच जाए तो तब हो। पचहत्तर साल ज़लीलो ख्वार हुई है कौम, पचहत्तर साल। आप अपना बजट देखें आर्मी का, आप अपनी आप बिजनेस के अंदर इन्वॉल्वमेंट देखें, डॉक्टर आयशा की किताब पढ़ें, वो जो मिलिट्री इंक है वो पढ़े।
तारड़ साहब पचास साल गुजर गए, आज भी हम बांग्लादेश की जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं। ये मसला वंस फॉर ऑल सेटल क्यों नहीं हुआ पाकिस्तान में? इसके ऊपर तो बताएं।
बाजवा साहब बाजवा साहब आपको बताना चाहिए था आज कि यहाँ पे वाशिंगटन डी सी में कांग्रेस में दो कांग्रेसमैनों ने बिल पेश कर दिया है कि आपने आपने जेनोसाइड किया था, और आज आपने कह दिया कि सिर्फ चौंतीस हजार वहां पे फौजी थे, बाकी सारे तो कहना बाकी तो जानते नहीं सर, और वो भी फौज पुलिस में थे, क्योंकि शार्ट हो गए थे लोग। माने ये नब्बे हजार लोग, आज तक मैंने जिंदगी में, मुझे बड़ा शौक है हिस्ट्री किताबें पढ़ना, मैंने किसी हिस्ट्री की किताब में आज तक नहीं पढ़ा कि नब्बे हजार लोगों ने इकट्ठे एक जगह पे हथियार डाल दिया आज तक। In the history of warfare, in the history of of the fights and wars, मैंने सेकंड वर्ल्ड वार को जबानी याद कर दिया। मैंने नब्बे हजार लोग, चाहे हथियार उनके पास थे या नहीं थे, इकट्ठे मेरे पास लेट जाना मैंने आज तक जिंदगी में देखा। और किस खूबसूरती से आज चीमा साहब ने, बाजवा साहब ने फरमाया, कहंदा सियासतदाना दी गल सी, कहंदे असी ते कहंदा साडा शुक्रिया अदा करो, असी उत्थे सां। ये बाजवा साहब स्टेटमेंट।
और इंडिया में जो जनरल्स हैं वो आपकी आर्मी से दुगनी बड़ी, कई गुना बड़ी ताकतवर और ज़्यादा बड़ी प्रोफेशनल और ज़्यादा बड़ी फॉरवर्ड लुकिंग किस्म की मिलिट्री जो है उसको लीड करते हैं। लेकिन वो जनरल जितने हम्बल हैं और जिस तरीके से उनकी बैकग्राउंड है और जिस तरीके से वो आर्मी से रिटायर्ड होके तो बाहर आते हैं, तो आप गुज़श्ता बीस साल के जर्नलों का ज़रा डेटा तैयार करें और उसको हमारे जर्नलों के सामने जो है वो आप कंपेयर करें तो वो क्या कहाँ पे रहते हैं, वो उनका जो बड़े से बड़ा जो है वो फन खान किस्म का जर्नल आप कह लें तो वो ज़्यादा से ज़्यादा एक फ्लैट में रह रहा होगा रिटायरमेंट के बाद। फ्लैट का मतलब होता है वो वेरी हम्बल किस्म के जो फ्लैट होते हैं वो आठ दस मंजिला इमारतों के अंदर जो है उसमें, जिसमें कि हमारे जर्नलों पे अगर ये इल्ज़ाम कहीं ना कहीं एक फ़ीसद भी दुरुस्त है कि जजीरे खरीदते हैं तो कहाँ जनाब ये और कहाँ वो, तो जब आप इस तरीके से अपने मुल्क की दौलत को लूटेंगे।